महादेव, जय शिव शंभु। पितृपक्ष चल रहा है। जीवन में आप सभी को इन सरल से उपाय को भले ही आज करें या किसी अन्य दिन करें, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। महादेव और सभी पितृ आपके जीवन में खुशियों के भंडार भर देंगे। कर कर देखिएगा, निश्चित ही लाभ मिलेगा। पितृपक्ष सामान्य नहीं है दोस्तों। इन दिनों किए गए कोई भी सरल कार्य तत्काल फलों की प्राप्ति में सहायक होते हैं। तो देर न करते हुए पहला उपाय आपको बताना चाहूँगी काली मिर्च का। काली मिर्च का उपाय बहुत फल देने वाला होता है। इस वीडियो में आपको चार सरलतम उपाय जानने समझने को मिलेंगे। कोई एक सरल सा उपाय अपने लिए चुनकर अपना जीवन सार्थक करे। गुरु जी के कई उपाय हैं जो कि अपने आप में अद्भुत हैं। इनमें से कोई सरल सा उपाय एक चुनकर आप अपने जीवन को बहुत सफल बना सकते हैं। आप सभी को पहला उपाय दुर्घटना, रोग, शनि संबंधी या कोई भी पितृदोष संबंधी परेशानी को दूर करने में बहुत सहायता प्रदान करेगा। रात्रि के, रात्रि तक या जो है कल सुबह तक भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। आप सभी को अपने हाथ की हथेली में सात काली मिर्च के दाने लेने हैं। काली मिर्च जो है हर एक तरह से रोग दोष को नाश करने में सहायक है और बल बुद्धि विद्या में भी गुरुजी कहते हैं जो प्रतियोगी परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो सामान्य सरल तरीके से कच्चे दूध में आप सभी को आवश्यक रूप से थोड़ा सा काली मिर्च पीसकर शिवलिंग पर समर्पित करनी चाहिए ताकि परीक्षा में आपको सफलता प्राप्त हो। आपने यह उपाय जाना होगा, समझा होगा। ऐसे में आप सभी को काली मिर्च के मात्र सात दाने अपने हाथ की हथेली में लेना है और तुमरुका जी का नाम लेते हुए उस व्यक्ति के ऊपर से जो किसी न किसी स्वरूप में दुख बीमारी से परेशान है, उसके ऊपर से आप सभी को 21 बार उतार कर खास तौर पर आज के दिन पीपल वृक्ष की जड़ में अगर आप समर्पित कर देते हैं ना, तो उस व्यक्ति को दुख बीमारी के लिए सदा सर्वदा जो है मुक्ति मिल जाएगी, दुख दरिद्रता का उसके नाश हो जाएगा। आज शाम तक इस उपाय को कर कर देखिएगा, निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। इन दिनों पीपल वृक्ष सबसे ज़्यादा पूजित माना जाता है। काले तिल का प्रयोग सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाभ देने वाला माना जाता है। दूसरा उपाय आप सभी को आज शाम के समय अपने घर के मटके के पास करना है। अपने मटके के पास आप सभी को एक लंबी बत्ती का सबसे पहले तिल्ली का तेल का या जो है घी का दीपक पितरों का स्मरण करते हुए लगाना है। फिर एक कटोरी में काले तिल उस स्थान पर आपको भिगा देने हैं। ऐसा मन में भाव करना है कि इससे मेरे घर के सभी पितृदोष, शनि संबंधी परेशानियां, कर्ज इत्यादि कट जाएंगे। किसी का किया कराया है तो वह भी पूर्ण रूप से दूर हो जाएगा। इस भावना से आपको रसोई घर में जहाँ पर मटके का स्थान है, काले तिल भिगा कर रख कर छोड़ देने हैं। पूरे दिन भर में, रात्रि भर में इसे छोड़ दीजिए। सुबह दूसरे दिन आप सभी गुरुजी कहते हैं इन तीन पवित्र पेड़ के नीचे, इन तीन पेड़ों में से किसी एक पेड़ के नीचे चले जाइएगा। पहला हो गया पीपल का पेड़, दूसरा हो गया समी का वृक्ष, तीसरा हो गया बेलपत्र का वृक्ष। इन तीन पेड़ों में से किसी एक पेड़ जो कि पूजनीय माने जाए गए हैं, देवतुल्य कहे गए हैं, उन स्थानों पर जाकर एक पेड़ के नीचे दीपक लगाएं, पितरों का स्मरण करें, भोले बाबा का स्मरण करें और जो काले तिल आपने अपने मटके के पास भिगा कर रखे हैं ना रात भर, उन्हें पेड़ के नीचे अपने घर की पीड़ा, तकलीफ, मनोकामना, जो भी तकलीफ, जो भी है आपकी कामना, जो बात है वह कहते हुए आप सभी साधारण भाव से समर्पित कर कर आ जाते हैं ना, तो तत्काल ही आपके कर्ज छूटते हैं, दुख दरिद्रता छूटती है और सब कार्य सिद्ध हो जाए हैं। ध्यान रखिए, तीन पेड़ों से, पेड़ों के नीचे से एक पेड़ के नीचे जाना है, सभी के नीचे नहीं जाना है। यह बात हो गई। दो उपाय की बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा उपाय सबसे चमत्कारी है। इस जो है पितृपक्ष में आप सभी को आवश्यक रूप से रोज जो है जरा सी अग्यारी के माध्यम से, जैसे आप जरूर से भोजन के तीन अंश निकालते होंगे, एक कौवे के लिए, एक गौ माता के लिए, एक आवश्यक रूप से किसी भिक्षुक के लिए, या जो है किसी न किसी स्वरूप में आप सभी जो है दान के लिए निकालते हुए, कोई मांगने वाला आ गया है या किसी न किसी स्वरूप में तीन अंश जो है आप सभी इन दिनों पितरों के नाम से निकालते होंगे, अति श्रेष्ठ है। कई भक्तजन अग्यारी के माध्यम से भी पितरों को भोग देते हैं, हल्का सा जो है अग्नि प्रज्वलित कर लेते हैं, चाहे तो कंडे इत्यादि से प्रज्वलित कर लें या कपूर से प्रज्वलित करें। अपने पितरों का ध्यान करते हुए उस स्थान पर एक दीपक लगा देते हैं और उसमें भोग के स्वरूप में इन सोलह दिनों तक लगातार कई भक्तजन जो है अग्यारी के माध्यम से देते हैं। अपनी अपनी क्षमता सामर्थ्य करने का तरीका होता है। इस तरह से भी पितरों के नाम का भोग दिया जा सकता है, आप कर सकते हैं, अति उत्तम इसे कहा जाता है। परंतु रोटी का जो है नियम तो बात नहीं चाहिए। साथ ही आज के दिन गुरुजी कहते हैं किसी न किसी स्वरूप में आप परेशान हैं, किसी न किसी तरह से बहुत अधिक तकलीफ जीवन में बढ़ रही है, तो गोला जो कि सामान्य सरल तरीके से गोला आपने सुना होगा जो नारियल के स्वरूप में भगवान जी को चढ़ाते हैं, उसका थोड़ा सा उसमें छेद कर लीजिए, उसके अंदर पंजरी डाल दीजिए। पंजरी जो है आप सभी को आटा और चीनी को हल्का सा सेक लेना है, ठंडा करने के बाद उसमें भर लेना है। भरने के बाद घर के सभी सदस्यों का स्पर्श कराकर उसके ऊपर से घर में घूमकर मौली बांधकर पीपल वृक्ष की जड़ में दबाकर छोड़कर आ जाना है। पीपल वृक्ष सभी देवी देवता पितरों के स्वरूप में होता है, आप सभी जानते हैं। इस पितृपक्ष में किसी एक दिन चुनकर आप कर सकते हैं। पीपल वृक्ष की जड़ में इसे दबाकर आप सभी को छोड़कर आ जाना है। दूसरे दिन आप सभी जो है उस गोले के ऊपर थोड़ा सा कच्चा दूध भी समर्पित कर कर आ जाते हैं ना, तो गुरुजी कहते हैं, गुरुजी के साथ साथ अन्य गुरुदेव जैसे कि गुरुजी देवकी नंदन ठाकुर जी भी इस उपाय के बारे में बताते हैं, बागेश्वर वाले बाबा भी जी बताते हैं, अन्य जो ज्योतिषाचार्य हैं इस पंजरी वाले उपाय को बताते हैं। और सबसे बहुत बड़े दान के रूप में इसे जाना जाता है, क्योंकि धीरे धीरे जो है जो ज़मीन के अंदर जीव जंतु होते हैं, चींटी कबूतर जो चींटी इत्यादि होते हैं जीव जंतु, वह धीरे धीरे इसे खाते हैं ना, तो आपके ग्रहों की दशा जो विपरीत हो रही है वह भी सही होती है, सुदृढ़ होते चले जाती है। और आपके जीवन में जो परेशानी होती है जैसे जैसे वह जीव जंतु ग्रहण करते हैं, कहा जाता है।
वह तृप्त होते हैं और उसका फल आपको प्राप्त होता है। तो आप सभी को इन पवित्र दिनों में से किसी एक दिन को चुनकर यह कार्य करना ही है। साथ के साथ इस उपाय को इस वीडियो में मैं और जोड़ना चाहूँगी आप सभी को। मैं इससे पहले भी आप सभी को घर के दरवाजे पर रखने की एक कटोरी वाला उपाय जो गुरुजी ने बताया है वह भी करना है आपको। उससे पहले भी आटे का उपाय बताया गया है, कृपया वह भी वीडियो आप सभी देख सकते हैं। इसके साथ साथ इस पितृपक्ष में गुरुजी कहते हैं एक दीपक आपको घर की रसोई में रखना है और साथ ही एक लोटा जल का रखना है। उसके ऊपर एक दाना रोज शाम के समय जब आप सभी कार्यों से निवृत्त हो जाए, रसोई घर की साफ सफाई हो गए, तो एक चावल का दाना आपको रखना है। आप सभी दीपक भी लगाएं, दक्षिण दिशा की ओर इसका मुख हो। उसके पश्चात जो चावल का दाना है पांच बार स्वधा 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 बोलकर आपको शिवलिंग के ऊपर यह एकमात्र चावल का दाना अक्षत के रूप में, अर्थात खंडित ना हो, इस बात का ध्यान रखते हुए शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। जो जल का पात्र है घर के मुख्य द्वार पर छिड़क देना है, इस भावना से कि अधोगति में गए जो जीव जंतु हैं, जो मेरे पितृ हैं, जो मेरे घर के कोई ऐसे सदस्य जिनको मोक्ष प्राप्त नहीं हो पाया है, उन्हें मोक्ष प्राप्त हो, इस भावना से घर के मुख्य द्वार पर उस जल को छिड़क दीजिए और उस दीपक को आप सभी प्रज्वलित रोज करें और वह चावल का दाना स्वधा कहते हुए शिवलिंग पर रोज सोलह दिनों में नियम बांध दीजिए। किसी दिन कारण से मासिक धर्म आ जाए या कोई परेशानी हो जाए तो छूट जाए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, परंतु आपको इस नियम को जितना दिन हो पाए आपको करना चाहिए। इससे पहले चैनल पर दीपक का उपाय कम्युनिटी में दिया गया है, कृपया उसे भी देखकर आज शाम के समय जरूर से कर लीजिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। इन सब उपायों में से कोई सरल सा उपाय चुने। Shree Shivay नमस्तुभ्यम।